नमस्कार, आजाद सिपाही में आपका स्वागत है। मैं हूं राहुल सिंह। पूर्व डीसी छवि रंजन और पावर ब्रोकर प्रेम प्रकाश ने धमकाया था। बजरा के पास स्थित जमीन के मालिक पहुंचे ईडी कार्यालय, लगाया आरोप। एहल अंचल अंतर्गत बजरा मौजा के पास स्थित सात एकड़ सोलह डिसमिल जमीन के मालिक अश्विनी कुमार साहू गुरुवार को ईडी कार्यालय पहुंचे। उन्होंने अपनी जमीन पर की गई घेराबंदी के बारे में कई गंभीर आरोप लगाए। सबसे दिलचस्प बात यह थी कि ईडी कार्यालय के अंदर रांची के पूर्व डीसी छवि रंजन से पूछताछ हो रही थी और बाहर अश्विनी साहू उन पर धमकाने का आरोप लगा रहे थे। साहू ने यह भी आरोप लगाया कि पावर ब्रोकर प्रेम प्रकाश ने भी जमीन छोड़ने की धमकी दी थी और कहा था कि तुम्हें पता नहीं है कि यह सब कुछ कौन करवा रहा है, इसके पीछे कौन है। क्या है पूरा मामला? 30 जून 2022 को करीब 150 पुलिसकर्मियों ने उस जमीन को खाली करवाया था और घेराबंदी करा दी थी। उस समय से ही यह मामला चर्चा में है। अरबों रुपए की इस जमीन के दस्तावेज में हेराफेरी कर इसे विनोद सिंह के पिता रूप नारायण सिंह के नाम कर दिया गया था। छवि रंजन उस समय रांची के डीसी थे। उनकी जानकारी में इस पूरे खेल को अंजाम दिया गया। आरोप है कि सादा पंचनामा पर म्यूटेशन का आदेश भी दिया गया था। अब इसी मामले की जांच ईडी कर रही है। क्या कहा अश्विनी साहू ने? ईडी कार्यालय के बाहर मीडिया से बात करते हुए अश्विनी साहू ने आरोप लगाया कि बजरा के खाता नंबर 140, जिसका रकबा करीब सात एकड़ 16 डिसमिल है, उसके दस्तावेज में हेराफेरी की गई है। इसे सुधीर दास की पहल पर जमीन विनोद सिंह के पिता रूप नारायण सिंह के नाम कर दिया गया। साहू ने कहा कि जब प्रशासन के अधिकारियों ने उनकी कुछ नहीं सुनी तो उन्होंने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। सिंगल बेंच ने डीसी के आदेश को रद्द कर दिया। इसके बाद भी जिला प्रशासन की ओर से कोई कदम नहीं उठाया गया। तब डबल बेंच में अपील की गई। वहां भी अश्विनी साहू के पक्ष में फैसला आया। इसके बाद भी रांची प्रशासन ने जमाबंदी रद्द करने का आदेश नहीं दिया। अब ईडी पूरे मामले को खंगाल रही है। उन्हें उम्मीद है कि इस मामले को अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। तत्कालीन सब रजिस्ट्रार ने लिखा था, दस्तावेज गायब है। तत्कालीन सब रजिस्ट्रार राहुल चौबे ने उस समय रांची के उपायुक्त छवि रंजन को यह जानकारी दी थी कि हेल अंचल के बजरा मौजा की उक्त जमीन के दस्तावेज गायब हैं। उनके इस पत्र पर कोई कार्रवाई नहीं हुई। उल्टे पूर्व डीसी ने सादे पंचनामा को आधार बनाकर जमीन की जमाबंदी किसी और के नाम कर दी। इतना ही नहीं, जमीन की घेराबंदी भी प्रशासन नहीं करवाई।